नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये नौकरी कर रहे हैं, बहुत अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, ये आगे बड़ी नौकरी की तरफ अग्रसर है और ये जानना चाहते हैं इनके हाथ पर अच्छे खराब अवस्था क्या कुछ है और आगे बढ़िया सफलता मिल सकती है कि नहीं, मन लायक सफलता मिल सकती है कि नहीं, इन विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही प्रश्नों को हम गहराई पूर्वक सुनेंगे एवं बताएंगे। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी रहेगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी रहेगी, उन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं पॉजिटिव चीज़ की तरफ कि पॉजिटिविटी क्या है। इनके सूर्य पर्वत पर ना वी जैसी आकृति भी है और त्रिभुज जैसी आकृति भी है। इसके क्या धन लाभ होते हैं आपकी ज़िंदगी पर, इससे क्या बेनिफिट होता है, आज के वीडियो में हम बात करेंगे। कैसे होते हैं ये व्यक्ति, किस प्रकार की सफलता प्राप्त कर सकते हैं ये व्यक्ति, आज के वीडियो में हम बात करेंगे। जो भी व्यक्ति इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने हाथ को खोल लीजिए, क्या पता उनके हाथ पर ये चमत्कारी चिन्ह अवस्थित हो और उनको आज तक इस बात का एहसास ना हुआ हो कि उनके हाथ पर भी ये चमत्कारी चिन्ह है और इसका ये अर्थ होता है। तो आज की वीडियो में इस बारे में हम बहुत ही गहराई पूर्वक बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं सूर्य पर्वत होता कहां पर है। ये कंप्लीट सूर्य पर्वत है, कंप्लीट। और यहां पर अगर आप गौर करेंगे तो ये एक लाइन ये हो गया, यहां पर एक लाइन ये हो गया, ये वीनुमा आकृति और यहां पर से एक त्रिभुज जैसी आकृति, बहुत जबरदस्त। और यहां पर से ये देख लो एक और आपकी त्रिभुज जैसी आकृति, समझना बात को, ये सूर्य रेखा हो गई और ये हो गई त्रिभुज, मतलब दो दो त्रिभुज इनके सूर्य पर्वत के आसपास अवस्थित है। ये एक बहुत बड़ी, बहुत ही अच्छी स्थिति होती है। इसमें क्या होता है ना कि अगर वी जैसी आकृति अगर आपको सूर्य पर्वत पर दिख जाए तो जातक दो क्षेत्र से धन लाभ करते हैं, बड़े गुणी होते हैं, टैलेंटेड होते हैं, पैतृक संपत्ति का साथ मिलता है। और अगर त्रिभुज जैसी आकृति सूर्य पर्वत के आसपास दिख जाए तो ये इस बात का परिचय कराती है कि ऐसे व्यक्ति को मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख होता है, इन लोगों को धन संपत्ति आता है जिससे ये मकान वगैरह बनाते हैं या कुछ भी बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं। और ऐसे व्यक्ति एक समय के बाद ज़्यादा राइज करते हैं, ज़्यादा तरक्की करते हैं, इस बात की गारंटी है। अब इसके बाद अगर मैं आगे देख लूं और क्या पॉजिटिविटी है, तो यहाँ पर एक स्क्वायर जैसी आकृति बन रही है, बहुत ज़बरदस्त। और ये वाली एक भाग्य रेखा है और एक भाग्य रेखा में परिवर्तन है आपके हाथ पर। ये परिवर्तन मैं बताऊंगा क्या होता है। एक बढ़िया सा मनी ट्रायंगल आपके हाथ पर दिख रहा है, बहुत आला दर्जे का। इसके बाद अगर देखा जाए तो जीवन रेखा पर ये प्रोग्रेस लाइन इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति की ज़िंदगी में तरक्की होती है, प्रगति होती है।
और समय समय पर प्रगति के योग को ये बताता है। जबरदस्त दिखने वाली आपकी लाइफ लाइन बहुत बहुत आला दर्जे का और एक बहुत बढ़िया आपकी मार्च लाइन, दोनों लाइंस बड़ी अच्छी हैं। और पॉजिटिविटी की तरफ अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर से देख लो, ये वाली कुछ लाइन्स है बुध पर खड़ी रेखा, दिमाग बहुत तेज होता है, आले दर्जे का दिमाग तेज होता है इनका, इस बात में कोई डाउट नहीं है। तो ये तो हो गई पॉजिटिविटी। अब और अगर पॉजिटिविटी पर मैं बात कर लूँ, हालांकि इन सारे लाइंस के फल को बताऊंगा, तो शुक्र काफ़ी प्रबल है और दोनों मंगल काफ़ी बढ़िया है, चंद्रमा अच्छा है, लगभग लगभग प्लैनेट्स इनके अच्छे कंडीशंस में है। तो ये भी एक प्रकार की राज्यकारक अवस्था को बताती है, ये भी एक प्रकार की अच्छी अच्छी स्थिति को बताती है जिसके इसमें जातक की ज़िंदगी पर धन लाभ होना तय है, पैसा आना तय है। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। अब बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ। नेगेटिविटी क्या है? हथेली पर नेगेटिविटी भी रहती है, हथेली पर पॉजिटिविटी भी रहती है। हमें दोनों ही चीज़ों पर विशेष करके ध्यान देना पड़ता है, समझना पड़ता है, जानना पड़ता है। तो अगर मैं नेगेटिव चीज़ की बात कर लूँ, नेगेटिविटी की बात कर लूँ, तो वो है, वो क्या है? ये देखो, यहाँ पर कुछ कुछ राहु रेखा है, ये इंसान को थोड़ा परेशान करती है, थोड़ा तकलीफ देती है। इंसान थोड़ा कंफ्यूजन्स में रहते हैं, मन में नाना प्रकार के द्वंद्व और दुविधाएं चलती रहती है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। मतलब आप समझो कि आप में बहुत ही अच्छी एनर्जी है कोई कार्य करने की, लेकिन एक समय के बाद ना कोई आपने इन्वेस्टमेंट कर लिया या फिर कोई कार्य कर लिया। अब राहु रेखा की बात कर रहा हूँ, अगर वो राहु रेखा के समय किया तो आपको थोड़ा सा ना डगमग करेगा आपका कॉन्फिडेंस, आपके कॉन्फिडेंस में थोड़ी सी परिवर्तन आएगी कि ये मैंने ज़्यादा बड़ा कार्य कर लिया, ज़्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट कर लिया क्या, लेकिन किया आपने सोच समझ के किया है और उसको आप बेशक चुका लोगे, फिर भी आपके मन में लेगा, मतलब कॉन्फिडेंस आपका धूमिल हो जाएगा। तो इसके लिए करना क्या है? इसके लिए करना यही है कि पहले तो उस बात को मन से निकाल दो, जो होना है हो जाएगा, ये समझो पहला। दूसरा, ईश्वर के शरण में चले जाओ और आराधना करो ईश्वर की, रोज सूर्य को जल दो, नेगेटिविटी मन से निकाल दो, गुस्साना छोड़ दो, परेशान होना छोड़ दो, इरिटेट होना छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी। जैसे ये नौकरी में है, समझिएगा बात को, जैसे ये नौकरी में है, अभी अच्छी नौकरी में फिर भी इनको कन्फ्यूजन है, फिर भी इनको परेशानी है, मन में द्वंद्व चल रहे हैं, मन में दुविधाएं चल रही हैं कि आखिर मेरा आगे क्या भविष्य होगा, मैं पैसा कमा पाऊंगा कि नहीं, मैं कुछ कर पाऊंगा कि नहीं, ये सारे प्रकार का द्वंद्व ये अभी वर्तमान समय में झेल रहे हैं। तो ये राहु रेखा की वजह से है। तो राहु रेखा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको दुर्घटना कराता है, परेशान कराता है या फिर आपको फाइनेंशियल लॉस देता है, ये जरूरी नहीं है। राहु रेखा आपको कन्फ्यूजन, दुविधाएं, द्वंद्व और कहीं ना कहीं और lack of confidence, depression, anxiety, ये सब भी राहु रेखा देता है आपको। तो कोई बात नहीं, इसका रेमेडी मैं आपको दूंगा जिसके बाद आप काफ़ी बेहतर और रिलैक्स फील करेंगे। तो ये दो नेगेटिविटी। तीसरी की तरफ अगर ये सभी के साथ होता है, ऐसा कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ये हर एक व्यक्ति के साथ होता है। अगर व्यक्ति की ज़िंदगी में चैलेंज ना हो तो व्यक्ति की ज़िंदगी नीरस हो जाती है। ज़िंदगी में रस के लिए चैलेंज होना ज़रूरी है, ज़िंदगी में रस के लिए प्रेशर लेना ज़रूरी है। ये हर एक व्यक्ति के साथ होता है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि आप स्पेशल हैं या आपके साथ ही हो रहा है। अब हम विचार करते हैं और नेगेटिविटी की तरफ। तो बुध रेखा का अभाव है तो पैसे जमा करने में दिक्कत, पैसे क्योर करने में प्रॉब्लम, ये इस प्रकार की समस्याओं को बताती है।
इसके बाद अगर मैं देख लूँ और तो ये कुछ इनकी नेगेटिविटी थी। थोड़ा सा करियर ओरिएंटेड चीज़ों में थोड़ा स्ट्रगल होता है, परेशानी होती है, थोड़ा विलंब के बाद करियर इनका हाइक पकड़ता है, बढ़ता है। अभी मैं जीवन रेखा से इनके और और भी चीज़ों को क्लियर कर देता हूँ। हालांकि कुछ सवाल को पहले सुन लेते हैं। सवाल इनके इस प्रकार से थे कि ये आगे अच्छी नौकरी कर सकते हैं कि नहीं। देखो, आपकी जो भी नौकरी है, मैं तो यही चाहूँगा आप इसको कंटिन्यू रखो, क्योंकि ये एक बुध रेखा ही हो गई और सूर्य रेखा आपकी लगभग पैंतीस के बाद बनी है, तो लगभग आपकी तरक्की जो होगी ना मूल रूप से ये पैंतीस के आसपास से ही होगी। तो इसके पहले तो बहुत बहुत मुश्किल है कि आपको बहुत बड़ी नौकरी मिले। हाँ, कुछ प्रोग्रेस लाइन थी, अगर आपने तैयारी किया तो आपको मन लायक कोई जॉब हो सकता है क्लर्क लेवल का, बहुत बड़े अधिकारी के रूप से तो अभी आपको हम नहीं देख पा रहे। पैंतीस के बाद ज़्यादा तरक्की है, पैंतीस के बाद आपको ये शिकायत अपने लाइफ से नहीं रहेगा। जो शिकायत आपको अपने लाइफ से रहेगा ये पैंतीस साठ की आयु तक ही रहेगा। चलो जी, ये तो हो गई बात। अब बात करते हैं आगे। अब जीवन रेखा से आपके और भी जो द्वंद्व और दुविधाएं हैं उसको हम प्रॉपरली क्लियर कर देते हैं। तो जीवन रेखा क्या कुछ बता रही है, काफ़ी इंडिपेंडेंट ख्यालात के रहे बचपन से ही आप, और कुछ लाइंस आपके हाथ पर थे। ये थोड़े से स्ट्रगल बचपन में काफ़ी, थोड़े नहीं काफ़ी स्ट्रगल को ये इंडिकेट कर रहा था। और ये एक प्रगति की रेखा है जो कि लगभग आपके मान के चल लो ये उन्नीस वर्ष में है, एक बीस इक्कीस में दिक्कत है, बाईस में तरक्की है, चौबीस पच्चीस में तरक्की है, मतलब काम में आ चुके हैं बाईस तेईस साल के बाद। फिर एक छब्बीस में, सत्ताईस में एक दिक्कत ये वाली देख लो, फिर एक लगभग उनतीस में दिक्कत, बत्तीस में एक तरक्की बढ़िया है। फिर वहीं पर एक हल्की राहु रेखा भी है तो विशेषतम दिक्कत नहीं होगा। फिर एक लगभग आपके चौंतीस में तरक्की है, फिर लगभग आपके एक अड़तीस के आसपास तरक्की है, एक लगभग उनचालीस में नॉर्मल प्रॉब्लम्स है, वही वाली एंजाइटी वाली। और फिर एक बहुत ज़बरदस्त तरक्की आपकी पैंतालीस में है। पैंतालीस के बाद जीवन रेखा बहुत स्मूथ है। मैंने कहा ना पैंतीस के बाद वैसे दिक्कत नहीं आनी है, हल्की हल्की प्रगति की रेखा के साथ है जो कि लगभग आपके बावन में है, फिर लगभग आपके छप्पन में है, फिर अंठावन में है, फिर आपके लगभग साठ में, साठ से लेके बासठ एक ट्रायंगल भी, उसके बाद भी जीवन रेखा बेहतर है। ये मैं आपके लगभग पचहत्तर, लगभग सत्तर से लेके पचहत्तर छिहत्तर तक तो एक ट्रायंगल देख रहा हूँ, उसके बाद भी जीवन रेखा ठीक है। तो वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है और ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपकी आगे की ज़िंदगी बेहतर है, बस आप आगे की ज़िंदगी के लिए प्रयास करें। और रही बात समस्याओं की, तो समस्याएं ज़िंदगी पर आते जाती रहती है, हमें हिम्मत करके उसको झेलना पड़ता है, हमें हिम्मत करके उसको अपने ज़िंदगी इस पर लेना पड़ता है, मतलब एक प्रेशर लेना पड़ता है। समस्याएं तो आते जाती रहती हैं, अगर आप प्रेशर नहीं ले रहे हैं तो आप फिर जानवर के समान हैं। लेकिन हाँ, एक्सट्रीम प्रेशर नहीं लेना, अति सभी जगह वर्जित है और एक नेगेटिव भाव से कोई भी कार्य नहीं करना है। क्योंकि मैं ये बात आपसे इसलिए कह रहा हूँ, अभी कुछ समस्याएं ऐसी बनी हुई हैं कि आप थोड़ा सा एंजाइटी के शिकार होंगे, थोड़ा डिप्रेशन के शिकार होंगे, लेकिन इसको अपने मनोस्थिति से हम बहुत ही आराम से ठीक कर सकते हैं।
सब बढ़िया है, ईश्वर की आराधना करें, रोजाना सूर्य को जल दे और शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिविटी नेगेटिविटी उनके क्वेश्चंस। बाकी इनके हथेली का हम चलन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। तो यह आ गया स्क्वायर स्पाम, मध्य में इसका सफलता, लगभग लगभग प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, राजयोग कारक हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ है, कोई दिक्कत नहीं है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो मिल जाता है। और एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से, बहुत महत्वाकांक्षी है आप और बढ़िया थंब है, मिलनसार स्वभाव के हैं, गुल मिल जाते हैं बहुत ही आराम से लोगों से। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, बहुत समझदार है। फिंगर के बीच में गैप है तो थोड़ा खर्चीले प्रवृत्ति के हैं या खर्च हो जाता है, इंट्रोवर्ट हैं, सबसे घुलते मिलते नहीं हैं, कभी कभार रूडनेस भी आ जाएगा तो इस पर थोड़ा ध्यान रखें। बाकी दिल साफ है आपका, चूंकि ये सब लाइंस भी हथेली पर अवस्थित है। ये बड़ी है ईगो हर्ट की प्रॉब्लम है, बातें बहुत माइंड करते हैं, बहुत दिमाग में रखते हैं, तो बातें माइंड ना करें। ये टिन करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर छोटा है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज थोड़ी सी समस्याएं हो जाती है, कभी कभार डिसीजन मेकिंग में थोड़ी प्रॉब्लम्स कभी कभार आ जाती हैं। इसके बाद देखा जाए तो प्लैनेट्स, जुपिटर ठीक है, इनका बहुत गड़बड़ भी नहीं है, परोपकारी है, सबके लिए करना चाहते हैं, सामान्य रूप से अच्छी है तो जातक संतुलित दिमाग के होते हैं। ज़बरदस्त माइंड रेखा दिमाग के तेज़ है, ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी है, थोड़ा सा तनाव के लाइन से आपके हृदय रेखा पर थोड़ा तनाव लेते हैं आप। बाद बाकी इमोशनल है, बाकी या आपके विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। इसके बाद देखा जाए तो यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती और थोड़ा एकांतवादी, एकांत में रहना आप पसंद करेंगे। एक शनि का जो है ना वलय बन रहा है आपके हथेली पर, प्रॉपर क्लियर नहीं है लेकिन बन जरूर रहा है। ऐसे व्यक्ति अगर शनि का वलय प्रॉपर बन जाए तो ऐसे व्यक्ति को अकेला रहना बहुत पसंद होता है। क्योंकि ये अभी भी आपके हथेली मुझे बता रही है कि ऐसे व्यक्ति एकांतवादी स्वभाव के होते हैं, मतलब अकेले रहना पसंद करते हैं, ज़्यादा भीड़ भाड़ से दूर रहना चाहते हैं। खैर ये प्रॉपर शनि वाले तो सन्यासी लोगों के हाथ पर देखा जाता है, चूंकि आपके ये हाथ पर बना नहीं है, लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ। बाकी भाग्य रेखा ठीक है, भाग्य का साथ तो मिलना है। डिस्टर्ब शुक्र वाले है, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स रहती है, भाग्य रेखा बेहतर है, भाग्य रेखा में कोई दिक्कत नहीं है। लाइन ऑफ एजुकेशन भी शानदार है, बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। ट्रायंगल्स है और आपकी वी नुमा आकृति ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। पैंतीस के बाद ज़्यादा तरक्की होगी लाइफ में। ये सूर्य रेखा पैंतीस के बाद का ही आपका आरंभ है और यहाँ पर सब एक स्क्वायर है जो कि पैंतीस के बाद है, तो तरक्की के योग तो हैं पैंतीस के बाद डेफिनेटली हैं। ये बुध पर लाइन से इंसान तेज है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, सन मरकरी बहुत बढ़िया है और ये एक लाइन निकल के सूर्य पर जा रही है, तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति ऐसे व्यक्ति हंड्रेड परसेंट अपने बुद्धि विवेक से धन कमाते हैं। ये वाली भी सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है। हाँ, थोड़े टेंशन के लाइन इंसान थोड़ा इरिटेट और टेंशन नाइज फील करते हैं और थोड़ा धोखा का योग भी इस केस में होता है। बाकी दोनों मंगल प्रबल है तो एनर्जेटिक है, हर एक प्रॉब्लम को आप झेल लेते हो, धोखा बत्तीस साल की आयु तक मिल सकता है। हर एक समस्या को झेल लेते हैं, हिम्मती होते हैं, हिम्मत में कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है, क्योंकि मंगल आपका बहुत प्रबल है। चंद्रमा पर ये लाइन है, विशेषतम यात्राओं को बताते हैं, जिंदगी पर यात्राएं होती है, ये सब भी यात्रा के लाइन है। चंद्रमा प्रबल है तो ऐसा व्यक्ति को जिंदगी में पैसे के लिए सोचना नहीं है, पैसे जिंदगी में कहीं ना कहीं से आ ही जाते हैं।
अगर आगे देखा जाए तो यहाँ पर एक ट्रायंगल है, केतु पर त्रिभुज इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को आकस्मिक धन लाभ होता है, निसंदेह निसंदेह। आगे भी भाग्य रेखा ठीक है, बहुत बेहतर नहीं थी, स्ट्रगल रहा, लेकिन चंद्र से फिर भाग्य रेखा गई है, घर से दूर की उन्नति आती है, घर से दूर का ही जॉब होगा आपका। एक परिवर्तन आपके लाइफ में छब्बीसवें साल के आसपास मुझे दिखा, फिर आगे की भाग्य रेखा भी बेहतर है। छत्तीस के बाद मुझे ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री भाग्य रेखा दिख रही है, बहुत जानदार। आगे भी भाग्य रेखा बेहतर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर से देख लो, एक बढ़िया सा आपका ट्रायंगल है, धन त्रिभुज है, तो पैसा जिंदगी पर आएगा, अट्ठाईस वर्ष के बाद ज़्यादा आएगा। और थोड़े से बुद्ध पर ये टूटी टूटी लाइन है, ये थोड़ा सा स्वास्थ्य की समस्याओं को इंडिकेट करती है। बाकी एक ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा, कमाल की लाइफ लाइन, कमाल की लाइफ लाइन, लाइफ लाइन में कोई समस्याएं नहीं है। मंगल रेखा भी शानदार है। थोड़ा स्ट्रेस का लाइन, इंसान थोड़ा स्ट्रेस लेते हैं, स्ट्रेस मत लिया करें। बाकी मंगल प्रबल है, दूसरे ही फल स्ट्रेस कम करने का उपाय भी आप ढूंढ लेंगे। और लग्जरी सुख के लाइंस, लग्जरी का सुख तो मिलता है। थोड़ा स्ट्रेस का योग है, स्ट्रेस थोड़ा लेते हैं आप। बाकी मनी मैनेजमेंट प्रबल है, पैसा जिंदगी पर आता है, शुक्र प्रबल है, शुक्र पर यह रेखाएं जिंदगी पर धनागमन को बताती है। शुक्र और मंगल बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। इस केस में जातक की ज़िंदगी पर पैसा आता है, थोड़े से इरिटेट आप फील करते हैं, बाकी भाग्य रेखा आगे की भी बेहतर है। तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हथेली बड़ी शानदार है, ज़िंदगी बेहतर रहेगी। तो ये था इनका हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकर आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।